नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ धीरज सिंह। आज दिल्ली के कॉन्स्टिट्यूशन क्लब में युवा चेतना द्वारा आयोजित 7 नवंबर 1966 को जो संत शहीद हुए थे उनके सम्मान में कार्यक्रम कार्यक्रम था। पहले तो ये आज
सात नवंबर 1966 को दिल्ली में इंदिरा गांधी जी की सरकार के समक्ष महाराज करपात्री जी और उनके नेतृत्व में हजारों लाखों की संख्या में सनातन धर्मावलंबी राष्ट्रीय स्तर पर गौरक्षा कानून की मांग को लेकर शांतिपूर्वक प्रदर्शन कर रहे थे और सनातन धर्म विरोधी, भारत विरोधी कांग्रेस पार्टी की सरकार ने क्या किया? इंदिरा गांधी प्रधानमंत्री के निर्देश पर संतों और गौभक्तों पर गोलियां चलवा दी गईं, हजारों मारे गए। बाद में सरकारी आंकड़ों को छिपा दिया गया और उन संतों को निगमबोध घाट पर डालकर किरासन तेल फेंक कर जला दिया गया। आज उन महान संतों को, गौभक्तों को, सनातन धर्मावलंबियों को याद करने के लिए दिल्ली के कॉन्स्टिट्यूशन क्लब के स्पीकर हॉल में युवा चेतना ने श्रद्धांजलि सभा का आयोजन किया है।
इसके बाद क्या कार्यक्रम रहेगा? चूंकि गौ हत्या जो स्थिति है आज देश भर में लगातार घटना इस तरह की आती रहती है सामने।
देखिए, भारत लगातार तरक्की के पथ पर बढ़ रहा है प्रधानमंत्री मोदी के नेतृत्व में। हमें मोदी जी पर पूरा विश्वास है, आस्था है, निष्ठा है। उन्होंने 370 खत्म किया, ट्रिपल तलाक खत्म किया, अयोध्या में राम जी का भव्य मंदिर बन रहा है, बनारस सज गया, बाबा विश्वनाथ का कॉरिडोर भव्य बन गया, महाकालेश्वर भगवान का उज्जैन में भव्य कॉरिडोर बन गया। मुझे विश्वास है कि वो दिन दूर नहीं जब हिंदुस्तान के अंदर राष्ट्रीय स्तर पर गौ माता की रक्षा के लिए कानून बन जाएगा।
हमारे साथ स्वामी जी हैं, युवा चेतना द्वारा जो आज कार्यक्रम आयोजित की गई थी, इसका मुख्य उद्देश्य क्या था?
इसका मुख्य उद्देश्य था गौ भक्तों को श्रद्धांजलि अर्पण करना, गो हत्या पर पूर्ण प्रतिबंध लगाना और भारत में गोरक्षा गोरक्षा हो ऐसा संकल्प लेना।
जी। जी। क्योंकि भारत में देखा जाता है कि गौ हत्या को लेकर लगातार घटनाएं बढ़ती जा रही है, तो उसको लेकर आगे आप लोग क्या रणनीति होगी, चूँकि युवा चेतना जो है लगातार इस क्षेत्र में काम कर रहा है?
हम लोग भारत सरकार से यह मांग करते हैं कि पूर्णतया गो रक्षा प्रति गो हत्या प्रतिबंध हो, इस पर विचार होना चाहिए। जब तक भारत में गो हत्या पर पूर्ण प्रतिबंध नहीं होगा तब तक भारत विकास की ओर उन्मुख और अग्रसर नहीं होगा।
जी। आगे भी आप लोग इस तरह का कार्यक्रम आयोजित करेंगे लोगों को जागरूकता फैलाने के लिए?
निरंतर करते रहेंगे, रोज करेंगे। विजय विहानल के संग्रामा लरत नकरत शंभु विश्रामा। जब तक पूर्ण प्रतिबंधित कानून नहीं लागू होगा तब तक हम इसके लिए प्रयासरत रहेंगे।
चलिए, तो बहुत बहुत धन्यवाद। ये जो आज युवा चेतना द्वारा कार्यक्रम दिल्ली के कॉन्स्टिट्यूशन क्लब में आयोजित किया गया था, जिसका एकमात्र उद्देश्य जो 7 नवंबर 1966 को जो संत शहीद हुए थे और गौ भक्तों के सम्मान में इस तरह का कार्यक्रम प्रत्येक साल युवा चेतना द्वारा आयोजित की जाती है। दिल्ली से News4Nation के लिए मैं धीरज सिंह।